डियर स्टूडेंट, मैं Dr.Subhash Pahadiya, associate professor zoology, Rajesh Pilot government college Lalsot. आज हम Biogeochemical cycle के बारे में बात करेंगे, जैव भू रासायनिक चक्र। जैसा कि हम जानते हैं कि पृथ्वी के ऊपर जितने भी एलिमेंट्स पाए जाते हैं उनमें दो प्रकार के एलिमेंट्स होते हैं, एक तो मैक्रोन्यूट्रिएंट और दूसरा जो होता है माइक्रोन्यूट्रिएंट। मैक्रोन्यूट्रिएंट में हम carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, calcium, ये मैक्रोन्यूट्रिएंट या इनको हम कहेंगे वृहद पोषक तत्व कहते हैं, जिनका कि जीवों को अधिक मात्रा में अधिक मात्रा में इनकी इन पोषक पदार्थों को चाहिए होता है। लेकिन कुछ तत्व ऐसे होते हैं जिनकी सूक्ष्म मात्रा या अल्प मात्रा जो है जीवों के लिए महत्वपूर्ण होती है, उनको हम माइक्रोन्यूट्रिएंट कहते हैं। जैसे कि iron, manganese, copper, zinc, boron, vanadium, cobalt, chloride, molybdenum, ये माइक्रोन्यूट्रिएंट कहलाते हैं। तो यहाँ हम जैव भू रासायनिक चक्र की जब बात कर रहे हैं या Biogeochemical cycle की बात करते हैं, तो यहाँ पे जो मैक्रोन्यूट्रिएंट है उनके बारे में हम बात करेंगे। जैसा कि Biogeochemical में दो प्रकार के हम बात करते हैं इसमें कि ये जो न्यूट्रिएंट होते हैं वो बायोटिक और एबायोटिक जो फैक्टर्स हैं एनवायरनमेंट के, जैसा कि हम पिछले लेक्चर्स में जो है बात कर चुके हैं कि बायोटिक कंपोनेंट्स और एबायोटिक जो फैक्टर हैं वो कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पे जो Biogeochemical या जैव भू रासायनिक चक्र जो होता है वो इन बायोटिक और एबायोटिक, जैविक और अजैविक जो फैक्टर्स हैं उनके मध्य में इन न्यूट्रिएंट का जो प्रभाव होता है उसके बारे में हम बात करते हैं। दो शब्दों से मिलकर जैसा कि Biogeochemical, ये तीन शब्द इसके अंदर प्रमुख रूप से पाए जाते हैं। तो बायो का मतलब होता है बायोस्फीयर, जैवमंडल जो होता है। दूसरा जियो का मतलब होता है जियोलॉजिकल या जो भूगर्भीय जो होते हैं उनको हम जियोलॉजिकल कंपोनेंट कहते हैं। और तीसरा जो वर्ड है केमिकल, इसका मतलब होता है कि जो एलिमेंट्स हैं वो जो तत्व हैं वो इस चक्र के थ्रू, इस साइकिल के थ्रू किस प्रकार से मूवमेंट करते हैं। तो यही जो जैव भू रासायनिक चक्र है उसके बारे में हम इन्हीं चीज़ों का जो है स्टडी करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि जो भी पदार्थ है वो एटम के रूप में पृथ्वी पर पाए जाते हैं और एटम जो है ना तो क्रिएटेड उसको बनाया जा सकता है ना ही उसको नष्ट किया जा सकता है। इसको एक रिसाइकल होती है जिसमें कि एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में ये बदल जाता है। तो जो पृथ्वी पर जो एनर्जी का जो प्रमुख सोर्स होता है वो सन होता है। ये मेजर जो है एनर्जी जो है सभी जीव हो, जो प्लांट हो, वो सभी एनर्जी जो है सूर्य से प्राप्त करते हैं। और ये ये सारा जो है एक क्लोज सिस्टम के अंदर होता है। तो यहाँ पर जो मेजर एलिमेंट है या बृहद तत्व जिनकी हम बात कर रहे हैं, उसमें जो कार्बन साइकिल है, हाइड्रोजन साइकिल है, नाइट्रोजन साइकिल है, ऑक्सीजन साइकिल है, फास्फोरस है, सल्फर है। या हम इनको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं कि हाइड्रो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल या जलीय चक्र जिसको हम कहते हैं। फिर दूसरा है जो गैसकॉन्स न्यूट्रिएंट साइकिल, जो गैसीय हैं या जो गैसीय अवस्था में जो पाए जाते हैं उनके बारे में, उनके चक्र के बारे में अध्ययन। Sedimentary nutrient cycle, phosphorus cycle और सल्फर साइकिल। तो यहाँ हम वन बाय वन एक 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 करके एक एक साइकिल की स्टडी हम करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल है या जलीय चक्र है, जिसका हम बात करते हैं कि जो वाटर साइकिल भी हम इसको कैसे कह सकते हैं और या हाइड्रोलॉजिकल साइकिल भी हम कह सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि जो सोलर रेडिएशन है उसके कारण जो वाटर इवोपरेट होता है, वाष्प में बदलता है और उसके बाद में ये नदियाँ हैं उनमें जाकर मिल जाता है। जल जो होता है प्लांट से भी, प्लांट्स की सरफेस जो लीव्स होती है उनके द्वारा भी वाष्प के रूप में बाहर निकलता है। जैसा कि अपन जानते हैं कि जो मैकेनिज्म होती है ट्रांसपीरेशन या वाष्पोत्सर्जन की जो क्रिया है उसके द्वारा भी जल बाहर निकलता है। तो इस प्रकार से जो जल बाहर वातावरण में निकलता है तो वो धीरे धीरे ठंडा होता है, संघनन की क्रिया होती है और वापस जो है वो पृथ्वी पर रिटर्न हो जाता है। जैसा कि आप देखते हैं समुद्र और नदियों में प्रेसिपिटेशन के रूप में जो है वो एकत्रित हो जाता है। तो ये जो साइकिल होता है इसको हम वाटर साइकिल या हाइड्रोलॉजिकल साइकिल कहते हैं। जो प्रेसिपिटेशन है वो धरती पर आता है, जैसे सरफेस वाटर के रूप में भी दिखाई देता है आपको भी, जो वाटर है उसके रूप में। और कुछ जो वाटर होता है ये सरफेस वाटर जैसे लेक में और रिवर में रूपांतरित हो जाता है, उनमें जाकर एकत्रित हो जाता है। इसका कुछ वाटर जो होता है वो पेनिट्रेट करता है ग्राउंड के, मतलब जो ग्राउंड है उसको उसके नीचे तक जाता है, डाउनवर्ड जाता है। और यहाँ से फिर ये जो एक्वीफायर है, जिसको हम एक्वीफायर वाटर कहते हैं, तो ये फाइनली जो अंडरग्राउंड वाटर है वो समुद्र के रूप में भी जाकर कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे जो वाटर की जो फेजेज़ हैं, जो अवस्थाएँ हैं, वो गैस में, द्रव में और सॉलिड में तीनों ही प्रकार में रूपांतरित हो जाती है।
तो यहाँ पे जो वाटर है उसकी स्टेज चेंज हो रही है, वो गैसीय अवस्था में भी है, लिक्विड में भी है और सॉलिड में भी है। जैसे आप देखते हैं कि लिक्विड से वेपर बनता है, वेपर से फिर आइस बनता है और वापस जो है प्रेसिपिटेशन के रूप में जो है बारिश के रूप में वो धरती पर आ जाता है। तो ये एक प्रोसेस है जो कि चलती रहती है। जैसा कि आप ये डायग्राम देख रहे हैं कि इसमें यहाँ से जैसे हम देखें इसके अंदर कि जो समुद्र के द्वारा जो ओशंस हैं उनमें जो वाटर है वो वाटर इवोपोरेशन के थ्रू जाता है और इवोपोरेशन या वाष्पोत्सर्जन के वाष्प बन के उड़ता है पानी और फिर धीरे धीरे वो ऊपर जाकर कंडेंसेशन कंडेंसेशन की जो क्रिया है, संघनन की जो क्रिया है, उसके द्वारा वो धीरे ठंडा होता है, एकत्रित होता है और उसके बाद में वर्षा के द्वारा जो है ये वापस धरती पर आता है। यहाँ पे कुछ जो वाटर है ये जैसा कि आप देख रहे हैं कि ग्लेशियर्स जो है उनके रूप में भी जमा हो जाता है। कुछ वाटर जैसा ओशियंस के अतिरिक्त जो होता है, जैसा मैंने आपको बताया था कि जो प्लांट्स हैं वो भी वाष्पोत्सर्जन की क्रिया के द्वारा अपनी पत्तियों से वाष्प के रूप में जो है जल को निकालते हैं वाष्पोत्सर्जन की क्रिया के द्वारा। तो इस प्रकार ये साइकिल चलता रहता है और नदी, रिवर और जो ग्राउंड वाटर होता है उसमें ये रूपांतरित हो जाता है। अब इस के जो जलीय चक्र के लिए जो कारण होते हैं, जैसे कि क्लाइमेट चेंज पहला कारण कि जब ग्लोबल टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है, कि पूरा विश्व में जब टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा था हो रहा है तो जो माउंटेन के ऊपर जो ग्लेशियर्स हैं वो पिघलने लगते हैं और उसके बाद में जो वाटर की डिपेंडेंसी है ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, वाटर का लेवल समुद्रों के अंदर बढ़ जाता है। तो इस प्रकार से जो एक तरीके की जब ग्लेशियर पिघलने लग जाते हैं तो जो कंडीशंस होती है और जो सोइल के ऊपर जो सोशल इम्पैक्ट जो इसका होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो पहला कारण तो यह कि जब क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो उसके कारण ये सारी परिस्थितियाँ जो है उत्पन्न हो रही है। दूसरा है फार्मिंग प्रैक्टिसेस, कि जो खेती करने के जो तरीके हैं वो भी कहीं ना कहीं इस साइकिल को प्रभावित करते हैं। जैसे कि जहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्म वातावरण है, क्लाइमेट है, वहाँ पर ये जो खेती है उसका बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट इफेक्ट वाटर साइकिल के ऊपर पड़ता है। सिंचाई जो पौधों को लिए की जाती है तो नदियों से या जो ग्राउंड वाटर है वहाँ से पानी को लिया जाता है। तो क्योंकि मेनली वही सोर्स इनके ऊपर होता है, तो ये चीज़ें भी जो फार्मिंग की प्रैक्टिसेस हैं वो भी वाटर साइकिल के ऊपर इफ़ेक्ट डालती है। तीसरा प्रमुख कारण है डिफोरेस्टेशन, जो वनों का विनाश हो रहा है, तो जो वेजिटेशन है या हम उसको कह सकते हैं कि वेजिटेशन जैसे एग्रीकल्चर लैंड को बनाने के लिए जो फॉरेस्ट है उसको काटे जा रहे हैं, वनों का विनाश किया जा रहा है, या फिर अर्बनाइजेशन के कारण जो शहरीकरण है उनके कारण जो है बहुत सारे जंगलों को काट कर वहाँ पे रिहायशी कॉलोनी बनाई जाती है। तो इस प्रकार से जो रूरल एरियाज़ हैं या जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनमें ये तीसरा जो कारण है फ्यूल सप्लाई के लिए भी जो है वनों का विनाश किया जाता है। तो इस प्रकार से जो वाटर का स्टोर है वो कहीं ना कहीं प्रभावित हो जाता है। जो कैपेसिटी है वाटर की स्टोर करने की या ट्रांसफ़र करने की, वो सब कहीं ना कहीं प्रभावित होती है। उससे सोइल मॉइस्चर रिड्यूस हो जाता है, ट्रांसपीरेशन डिक्लाइन हो जाता है, जो माइक्रो क्लाइमेट्स हैं वो भी जो है इस प्रकार के जो रिवर और इनमें काफ़ी इफ़ेक्ट डालते हैं ताकि उनमें पानी की मात्रा कम हो जाती है या ड्राइनेस आ जाती है। तो इस प्रकार से ये जो फैक्टर्स हैं वो जलीय चक्र को कहीं ना कहीं प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट जो इसका प्रमुख कारण है land use changes. Land use का चेंज जो है वो भी कहीं ना कहीं प्राकृतिक जो लैंडस्केप है या शहरीकरण जो है उसमें जो वाटर साइकिल को प्रभावित करता है। तो इस प्रकार से जो जल है वो कहीं ना कहीं उसकी मात्रा कम हो जाती है। इसी प्रकार से जैसे बड़े शहर हैं, बड़े शहरों में जो ड्रेनेज सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा ड्रेनेज सिस्टम को वहाँ से शहर से बहुत ज़्यादा दूर ले जाया जाता है। तो उस कारण से कहीं पे तो जो है बाढ़ की स्थिति पैदा हो जाती है और कहीं पे जो है वाटर जो होता है वो बड़ा उसकी क्राइसिस हो जाता है। तो इस प्रकार से जो शहरीकरण के कारण या फिर इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण जो लैंड का यूजेज है उसको चेंज किया जा रहा है, उससे भी जो है जलीय चक्र के ऊपर प्रभावित प्रभाव पड़ता है। इसके अतिरिक्त जो है वाटर एब्स्ट्रैक्शन जो है, जैसे कि जो ग्रोथ ऑफ ग्लोबल पॉपुलेशन, क्योंकि पूरे विश्व की आबादी जो बढ़ रही है उसके कारण जो है बहुत सारे देशों के अंदर क्लाइमेट्स चेंज हो रहा है, ड्रायर हो रहा है और उसका कारण है कहीं ना कहीं पानी की अत्यधिक डिमांड, क्योंकि ज़्यादा जनसंख्या है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है और उसके बाद में भी जो है वाटर की डिमांड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। तो जो वाटर प्रेसिपिटेशन है उसका लेवल जो है वो कहीं ना कहीं जैसे ग्राउंड वाटर की जो सप्लाई होती है वो वहीं से ग्राउंड वाटर की सप्लाई को ली जाती है, लेकिन ग्राउंड वाटर से ज़्यादा वाटर सप्लाई लेने के कारण उसका लेवल बहुत डिक्रीज हो जाता है। इसलिए कई जोन जो है वो डार्क जोन के अंदर चले जाते हैं। जो चट्टाने हैं जिनको हम एक्यूफायर वाटर कहते हैं, जिनके अंदर चला जाता है, वहाँ भी बहुत ज़्यादा एक्सेसिव यूज़ के कारण जो है जो वाटर है उसका ग्राउंड वाटर का लेवल बहुत नीचे चला जाता है। नदियों का पानी जो है वो भी दोनों ही कामों में, डोमेस्टिक काम में भी आ रहा है, इंडस्ट्रियलिस्ट काम में भी आ रहा है, तो कहीं ना कहीं वहाँ पर भी जो है इसकी जो है वाटर की कमी हो जाती है। और अल्टीमेटली परिणाम यही होता है कि सारी नदियाँ और सूख जाती है और जो अंडरग्राउंड वाटर है उसका लेवल भी बहुत नीचे चला जाता है। तो इस प्रकार ये जो जलीय चक्र है उस जलीय चक्र में ये जो मैंने आपको बताया वो पूरी क्रिया के द्वारा एक साइकिल चलता रहता है और उस जो जल है उसके कारण जो यानी कि उसके जो जलीय चक्र को प्रभावित करने वाले कारण भी जो हैं कि जो प्रदूषण भी है या क्लाउड सीडिंग है या डिफोरेस्टेशन जैसा मैंने आपको बताया और सिंचाई जो है उनके कारण जो जल चक्र है उसको प्रभावित करते रहते हैं। दूसरा जो चक्र है वो है प्रमुख चक्र ऑक्सीजन साइकिल। ऑक्सीजन साइकिल का भी हम देखते हैं कि जो पारिस्थितिकी जो चक्र है उसके अंदर ऑक्सीजन का प्रमुख योगदान रहता है। सभी इनमें जो साइकिल है इसमें तीन प्रमुख तरीके की साइकिल दिखाई गई है ऑक्सीजन साइकिल में। एक तो ग्रीन प्लांट जो होते हैं फोटोसिंथेसिस के द्वारा ऑक्सीजन को एटमॉस्फेयर के अंदर एक बाई प्रोडक्ट के रूप में बाहर निकालते हैं। दूसरी स्टेज के अंदर जो पूरे जो एरोबिक ऑर्गेनिज्म है यानी कि जो वायवीय श्वसन करने वाले जो जीव जंतु हैं वो ऑक्सीजन को रेस्पिरेशन के लिए काम में लेते हैं। और तीसरा स्टेज जो होता है कि जो एनिमल होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं एटमॉस्फेयर के अंदर, और जो प्लांट होते हैं इस कार्बन डाइऑक्साइड को फोटोसिंथेसिस की क्रिया में यूज़ करते हैं और फिर ऑक्सीजन जो है एटमॉस्फेयर में बाहर निकालते हैं। तो ये तीन प्रकार की प्रमुख क्रियाएँ जो ऑक्सीजन साइकिल के अंदर हैं। एक तो प्लांट के द्वारा जो फोटोसिंथेसिस की जो क्रिया है उसमें ऑक्सीजन को एनवायरनमेंट में या एटमॉस्फेयर में बाहर निकालना। जो दूसरा स्टेप जो इसका होता है, एरोबिक ऑर्गेनिज्म जो होते हैं या श्वसनीय वायवीय श्वसन करने वाले जितने भी जंतु हैं वो उस निकाली हुई फ्री ऑक्सीजन को श्वसन की क्रिया में काम में लेते हैं। और तीसरा जो ऑर्गेनिज्म है यानी कि जो वायवीय श्वसन करने वाले एनिमल्स हैं वो उस ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं और उसके बदले में कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं और वो बाहर निकाली हुई कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट के द्वारा काम में ली जाती है। तो इस प्रकार से जो एटमॉस्फेयर है उसमें ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक बैलेंस बना हुआ रहता है। ऑक्सीजन का जो मेन यूजेज है एटमॉस्फेयर के अंदर वो प्रमुख रूप से एक तो ब्रीदिंग के लिए यानी कि श्वसन के लिए, जैसा कि आप जो फर्स्ट स्टेज है, है उससे भी पहचान सकते हैं कि जो पहली स्टेप है वो रेस्पिरेशन वाली है। ये एक फिजिकल प्रोसेस है ब्रीदिंग की, जिसमें सभी जीव जो जीव जंतु जो होते हैं या प्लांट होते हैं या एनिमल्स, ह्यूमन जो भी होते हैं वो ऑक्सीजन को इनहेल करते हैं और इसके बदले में कार्बन डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर के अंदर बाहर निकालते हैं। दूसरा इसमें डिकम्पोजिशन है। डिकम्पोजिशन की जो क्रिया होती है उसमें एक मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रोसेस होता है ऑक्सीजन साइकिल का, जहाँ पर जब ऑर्गेनिज्म मरते हैं तो जो डेड एनिमल्स और जो प्लांट या जो प्लांट का कचरा है वो ग्राउंड पे एकत्रित होता है और जो ऑर्गेनिक मैटर भी जो इसके साथ होते हैं जैसे कार्बन, ऑक्सीजन, वाटर और अन्य जो कंपोनेंट्स इसके अंदर होते हैं वो सारे कंपोनेंट जो डेड ऑर्गेनिज्म है या जो डेकिंग पदार्थ हैं वो वापस जो है सोइल में और एयर में मिल जाते हैं। तो ये प्रोसेस जो है इन्वर्टिब्रेट्स जो होते हैं उनके द्वारा प्रमुख रूप से निभाई जाती है। डिकम्पोजर जो होते हैं इन जैसे कि फंजाई है, बैक्टीरिया है, इंसेक्ट है और दूसरे जो बहुत सारे एनिमल्स जो होते हैं जिनको हम डिकम्पोज डिकम्पोजर्स कहते हैं, उनके द्वारा इन डेड मटेरियल का जो है इनको इस एक डिकम्पोजिशन की क्रिया के द्वारा उनमें जो ऑर्गेनिक मैटर्स होते हैं कार्बन, ऑक्सीजन, वाटर और अन्य कंपोनेंट्स जिनको वापस मिट्टी में और एनवायरनमेंट में मिला दिया जाता। तो ये जो एंटायर प्रोसेस होती है इसके अंदर ऑक्सीजन चाहिए होती है और कार्बन डाइऑक्साइड इस क्रिया के अंदर बाहर निकालती है। तीसरा नेक्स्ट जो प्रोसेस है कंब्यूशन का, ये भी एक मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रोसेस है इस चक्र का, जबकि कोई भी ऑर्गेनिक मटेरियल को, इन जैसे कि कोई जीवाश्म ईंधन है या प्लास्टिक है या लकड़ी है, इनको अगर जलाया जाता है ऑक्सीजन की उपस्थिति के अंदर तो वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड जो है एटमॉस्फेयर के अंदर बाहर निकलती है। तीसरा और जो नेक्स्ट प्रोसेस है इसका रस्टिंग, इसमें भी ऑक्सीजन चाहिए होती है, जैसे कि फॉर्मेशन ऑफ ऑक्साइड्स, ये जैसे ऑक्साइड का बनना जिस क्रिया को हम कहते हैं ऑक्सीडेशन। जैसे कि कोई मेटल है, जैसे आयरन है या एलोय है, एलोय रस्ट है, तो इनको अगर मॉइस्चर दिया जाए तो यहाँ पे ऑक्सीजन की उपस्थिति के अंदर ये कुछ समय के बाद में एक नए कंपाउंड का निर्माण करते हैं जिनको हम कहते हैं ऑक्साइड्स। ये ऑक्साइड जो है वो ऑक्सीजन के साथ में ये कॉम्बिनेशन होता है ऑक्सीजन का और मेटल का, तो ऑक्सीजन और मेटल जो क्रिया करके ऑक्साइड का निर्माण करते हैं। अब है वहाँ तो ऑक्सीजन चाहिए होती है, अब हम बात करते हैं कि ऑक्सीजन का प्रोडक्शन कहाँ से होगा। तो पहला प्रोडक्शन तो जो प्लांट है उनके द्वारा ऑक्सीजन को प्लांट के द्वारा जो फोटोसिंथेसिस की क्रिया है उसके द्वारा ऑक्सीजन को बनाया जाता है ग्रीन प्लांट के द्वारा। और जो फोटोसिंथेसिस की क्रिया है उसमें जैसे आप जानते हैं कि जो सनलाइट होती है उसमें उसकी प्रेजेंस में वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में एनर्जी और ऑक्सीजन का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट जो सनलाइट है, सनलाइट भी जो है ऑक्सीजन का प्रोडक्शन करती है। कुछ ऑक्सीजन गैस जो है वो सनलाइट और वाटर की जो इवोपरेशन की जो क्रिया होती है उसके द्वारा भी जो है ऑक्सीजन बाहर निकलती है। तो इस प्रकार से हम जो जैव भूरासायनिक जो चक्र है उसके अंदर दो प्रमुख चक्रों का हमने बात की, एक तो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल या वाटर साइकिल और दूसरा जो है ऑक्सीजन चक्र। Thank you.